नमस्कार, आप सभी का AGAINSTcorruption के इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे लोक शिकायत अधिकार अधिनियम 2015 के तहत यदि किसी ने शिकायत की हो और उस पर यदि उचित कार्रवाई या नियमानुसार कार्रवाई नहीं की जाती है तो आप प्रथम अपीलीय पदाधिकारी के समक्ष किस प्रकार आवेदन भर प्रथम अपील कर सकते हैं। तो चलिए, जो इस चैनल से पहली बार जुड़े हुए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन के ऑल क्लिक कर लें, जिससे इस तरह के हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को शीघ्र मिलता रहे तथा उपयोगी लगे तो एक दूसरे को शेयर करें तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे। तो चलिए हम लोग जानेंगे कि यदि लोक शिकायत अधिकार अधिनियम के तहत अगर किसी ने शिकायत की हो और उस पर कार्रवाई नहीं की जा रही है उचित, तो उस पर प्रथम अपील कैसे करेंगे। तो शिकायत करने के लिए एक टोल फ्री नंबर भी है, यह बिहार राज्य से संबंधित है। प्रत्येक राज्य का अलग-अलग टोल फ्री नंबर हो सकता है, आप लोग इसे नोट करके रख लेंगे। यह बिहार राज्य का टोल फ्री नंबर है one eight double zero three four five six two eight four. इस पर आप कॉल कर भी शिकायत अपना दर्ज करवा सकते हैं। यदि आपका किसी कार्यालय में अंचल, प्रखंड, थाना या जिला स्तर या अनुमंडल स्तर के कार्यालय में अगर आपका काम ठीक से ससमय नहीं किया जा रहा है तो आप इस पर कॉल कर अपना शिकायत दर्ज करेंगे और शिकायत दर्ज करने के बाद आप लोगों को मूल परिवाद संख्या इस तरह का अंक आप लोगों को मिलेगा एसएमएस के द्वारा, और उस पर यदि 60 दिनों के अंदर उचित कार्रवाई नहीं की जाती है तो आप प्रथम अपील किस प्रकार दर्ज करेंगे इसके बारे में जानेंगे। यह फॉर्म आप लोगों को lok shikayat kendra पर निःशुल्क मिल जाएगा। यदि फॉर्म आप लोगों के पास ना हो तो आप लोग सादे कागज़ पर एक आवेदन इस प्रकार लिख करके आप लोग रजिस्ट्री से भी कर सकते हैं, मेल से भी कर सकते हैं तथा ऑनलाइन भी करवा सकते हैं। तो मूल परिवाद संख्या इसमें डाल देंगे। प्रथम अपीलीय पदाधिकार के यहाँ शिकायत करेंगे, अपील करेंगे तो आप लोग प्रथम अपील पदाधिकार लिख देंगे, अपना नाम आवेदक लिखेंगे, अपना पूरा पता लिख देंगे, मोबाइल नंबर अवश्य दे देंगे, ईमेल और आधार कार्ड संख्या अपनी स्वेच्छा अनुसार दे सकते हैं, नहीं भी दे सकते हैं। 5 नंबर में है कि जिसकी आप शिकायत किए हुए हैं और जिसके खिलाफ आप अपील कर रहे हैं, जैसे lok shikayat nivaran पदाधिकारी के खिलाफ अपील की जा रही है और जो भी शिकायत की गई थी तो मैंने यहाँ ओपी रतवारा प्रभारी थाना स्तर की शिकायत किया था, इसलिए मैंने इसका नाम भर दिया है। और आप लोगों को जिन भी कार्यालय से संबंधित शिकायत हो उस कार्यालय का नाम और उस पदाधिकारी का नाम लिखेंगे। 6 में है उस आदेश की विशिष्टियाँ जिसके विरुद्ध अपील या पुनरीक्षण किया जा रहा है। इसमें मैंने लिखा है कि कोई कार्रवाई न कर वरिष्ठ पदाधिकारी को भी सफ़ेद झूठा रिपोर्ट ओपी रतवारा प्रभारी द्वारा कर दिया गया है। इसमें इनके द्वारा झूठा रिपोर्ट किया गया था, जिसके खिलाफ मैंने अपील किया है। अपील या पुनरीक्षण का आधार, आप अपील किस कारण कर सकते हैं, तो इंसाफ और न्याय नहीं मिलने के कारण आप अपील कर रहे हैं, इसलिए ये लिख सकते हैं, या आपको जो उचित लगे अपने बात से संबंधित आप अपना यहाँ पे लिख देंगे। मांगी गई राहत, माने आप किस कारण शिकायत कर रहे हैं, शिकायत करके आपको कौन सा सेवा चाहिए था। तो मुझे यहाँ प्रतिपक्षीगण पर एफआईआर दर्ज करवाना था, इसलिए मैंने लिखा प्रतिपक्षीगण पर एफआईआर दर्ज कर दोषी पदाधिकारी पर विभागीय कार्रवाई करवाया जाए। जो झूठा रिपोर्ट किया था उस पर विभागीय कार्रवाई कार्रवाई करने का मैंने अनुरोध करवाया था। नौ में है कोई अनुसुसंगत सूचना जो अपील या पुनरीक्षण के निष्पादन के लिए आवश्यक समझा जा रहा है। तो ओपी रतवारा प्रभारी प्रतिपक्षीगण से रुपया पैसा लेकर वरिष्ठ पदाधिकारी को झूठा रिपोर्ट कर मेरे परिवार के सदस्यों को ही डराते धमकाते हैं। और 2018 में ही धारा 107 की कार्रवाई की गई थी, जिसमें 116(3 का रिपोर्ट भी नहीं दिया गया था। या जो भी आप लोगों को उसके खिलाफ कहना हो या जो भी साक्ष्य हो वो उस पॉइंट टू पॉइंट बना के आप लिख देंगे। और संलग्न किए गए दस्तावेज उस आदेश की स्वअभिप्रमाणित प्रति जिसके विरुद्ध अपील या पुनरीक्षण किया। आपने पहली जो शिकायत किया था उस पर जो अगर ऑर्डर शीट होगा या जो भी निर्णय दिया गया उसका आप लोग स्वअभिप्रमाणित करके इसके साथ अटैच कर देंगे। आप लोग देख लें, यह पहले वाला ऑर्डर था, मैंने इसे स्वअभिप्रमाणित करके ऑनलाइन करवाया था। आप लोग भी ये देखें, इस यह आदेश था पूर्व का जिसके खिलाफ मैं अपील किया हूँ। इस प्रकार आप लोग कर सकते हैं। इसके साथ अटैच कर देंगे फॉर्म के साथ, अपना हस्ताक्षर और डेट लिख देंगे, अपना हस्ताक्षर डेट कर देंगे और आप लोग इसे ऑनलाइन दर्ज करवा सकते हैं या रजिस्ट्री कर सकते हैं या ईमेल कर सकते हैं। आशा है आप लोगों को इसकी पूरी जानकारी ठीक से मिल गई होगी और आप लोग भी इसका उपयोग अवश्य करेंगे। जय हिंद।